क्या आपने कभी सुना है पनीर के कुरकुरे? हाँ, मैंने एक बार पनीर का भुजिया खाया था जो पैकेट में आता है, लेकिन थोड़ा कॉस्टली आता है। तो चलिए आज हम बनाएंगे पनीर के कुरकुरे। तो इसके लिए हमने यहाँ पे पनीर ले लिया है। तो मैंने यहाँ पे डब्बा वाला पनीर लिया है। आप जो नॉर्मल पनीर होता है उसका भी यूज़ कर सकते हैं, फ्रेश जो पनीर होता है। इसको लेके सबसे पहले आपको ग्राइंडर में पीस लेना है। पीसते टाइम एक दो चम्मच पानी का ऐड कर सकते हैं। इसे फाइन इस तरह से पीस लेने के बाद यहाँ पे दो चम्मच कॉर्नफ्लावर, जो कॉर्न स्टार्च होता है, कॉर्नफ्लावर दो चम्मच देना है, थोड़ा चुटकी भर नमक और थोड़ा सा बेकिंग सोडा। और यहाँ पे अगर कुछ फ्लेवर वगैरह ऐड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, जैसे ऑनियन पाउडर या तो जिंजर गार्लिक का पेस्ट, कुछ भी जो आपको पसंद है इस तरह का कुछ फ्लेवर ऐड, मसाले वगैरह ऐड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। मैंने सिंपल रखा है, नहीं किया है। अभी हम इसे अच्छी तरह से फेंट लेंगे। ये देखिए इस तरह से आपको फेंट लेना है ताकि जो कॉर्नफ्लावर और पनीर है ना अच्छी तरह से घुल मिल जाए। ये देखिए अभी ये तैयार हो गया। इसका जो थिकनेस है इस तरह से होना है, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना है, बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं। तो अभी हम इसके लिए एक पाइपिंग बैग लेंगे। यहाँ पे हम डाल देंगे जितना भी हमारा बेटर है। तो अभी जो मेरे पास पाइपिंग बैग नहीं था तो मैंने एक पॉलीथीन बैग का ले लिया है। तो अभी जो है ना हम इस तरह से डिज़ाइन बनाएंगे। पॉलीथीन बैग का जो एक कॉर्नर है इसे कट कर लेना है। अभी देखिए मैं यहाँ पे रिंग्स बना रही हूँ। अगर आप चाहे तो अलग तरीके का डिज़ाइन भी बना सकते हैं, या तो डायरेक्ट कुरकुरे की तरह भी आप बना सकते हैं, डायरेक्ट तेल में छोड़ सकते हैं, मतलब कढ़ाई में। तो हम इस तरह से रिंग्स बना रहे हैं। अभी इसे हम तेल में छोड़ देंगे और ये बहुत आराम से निकल जाएगी। ये देखिए ये जो करछी है गर्म नहीं होना है, नहीं तो इसमें चिपक जाएगी। अभी देखिए ये तेल में छोड़ दिया हमने। अभी तीन से चार मिनट लगेंगे इसे मीडियम आंच में हम फ्राई करेंगे, ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं देंगे। ये बहुत क्रिस्पी और बहुत ही मज़ेदार होती है। तो देखिए इसका जब कलर थोड़ा इस तरह से आ जाए तो हमें इसे निकाल लेना है। अभी ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो रखा है, आप इसका साउंड सुन सकते हैं। तो इसी तरह से अभी जो राउंड शेप में जो रिंग्स है ना, इसे बनाना थोड़ा तो डिज़ाइन करना थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग काम है। तो अगर आप चाहें ना आप इस तरह से भी बना सकते हैं। ये कुरकुरे की तरह बनेगी और टेस्ट में तो कोई फ़र्क नहीं आएगा, सिर्फ थोड़ा शेप में फ़र्क आएगा। तो अगर आपके पास टाइम कम है और कुछ अच्छा बनाना चाहते हैं तो आप इस तरह भी बना सकते हैं। तो इसे भी हम फ्राई कर लेंगे फटाफट। ये देखिए ये भी तैयार है, इसे निकाल लेते हैं। तो इसे ना सबसे अच्छी बात, आप इसे स्टोर भी कर सकते हैं। आप इसे चार से पाँच दिन तक स्टोर करके भी रख सकते हैं और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। मैंने इसमें अभी किसी तरह का मसाला ऐड नहीं किया है। आप चटनी या सॉस के साथ खा सकते हैं या तो थोड़ा पेरी पेरी या मैगी मसाला वगैरह भी ऐड कर सकते हैं।